Hello everyone, welcome back to Foodopolis. आज मैं आप लोगों से milk cake की recipe शेयर करने जा रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी बनती है घर में और यहाँ पे एक लीटर दूध से मैं बना रही हूँ। और एक लीटर दूध को मैंने उबलने के लिए चढ़ा दिया है और दूध जब तक उबल के आधा हो जाएगा उसके बाद हम लोग इसमें आगे का काम करेंगे। ये फिटकरी पाउडर है जिसे एलम पाउडर भी बोलते हैं। हाफ टी स्पून मैंने यूज़ किया है एक लीटर दूध में और इसे हम लोग दूध फाड़ने के काम में लाते हैं ज़्यादातर। और फिटकरी पाउडर अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम लोग उसमें वन टेबल स्पून शुगर डालेंगे। ये ध्यान रहे कि शुगर को एक साथ सारे शुगर को नहीं डाल देना है और एक वन टेबल स्पून जो शुगर हमने डाला है वो अच्छी तरह से घुल जाने के बाद, मतलब अच्छी तरह से जो हमारे दूध में मिल जाने के बाद फिर से हम लोग डालेंगे वन टेबल स्पून शुगर। और एक साथ शुगर ना डालें क्योंकि इस recipe का यही एक खासियत है कि इसमें सारे चीज़ों को हम लोग धीरे-धीरे करके मिलाएंगे, नहीं तो एक साथ शुगर डाल देने से दूध काफ़ी चीवी हो जाएगा। मतलब ये जो milk cake है ये काफ़ी चीवी हो जाता है, तो हम लोगों को ऐसा नहीं करना है, हम लोगों को इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। और फिर से मैंने शुगर के डिज़ोल्व होने के बाद फिर से वन टेबल स्पून शुगर डाल दिया है, मतलब कि इसमें मैंने टोटल तीन टेबल स्पून शुगर डाला है एक लीटर दूध में। और यहाँ पे वन टीस्पून फुल मैंने डाल दिया है अच्छा घी, मतलब गावा घी है, और इसे भी हम लोग अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और ये जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तभी हम लोग आगे का काम करेंगे। एक साथ हम लोग यहाँ भी पूरा घी नहीं डालेंगे। और हाफ टी स्पून मैंने फिर से घी डाल दिया है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। इस recipe का यही टेक्निक है, ये मैं बार-बार बोल रही हूँ कि इसमें सारे चीज़ों को एक साथ ना मिलाएं, नहीं तो ये पानी पानी हो जाएगा। और सारे चीज़ों को मैंने डाल दिया है इसमें, और इलायची पाउडर वगैरह नहीं डाला जाता है। और वो तैयार हो चुका है हमारा milk cake. और यहाँ पे ग्रीस किए हुए एक टिफ़िन में मैं सारे milk cake को अच्छी तरह से सेट कर दूंगी। और ये मेरा काफ़ी कम है, इसलिए मैंने आधा टिफ़िन में ही सेट किया है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। milk cake को हम लोग किसी गर्म स्थान पे ढक के रख देंगे, दुकान वगैरह में बोरे से ढक देते हैं, लेकिन हम लोग इसे कंबल से या किसी गर्म स्थान में तीन घंटे के लिए नॉर्मल टेम्परेचर में आने के लिए ढक देंगे। और ये देखिए रेडी टू सर्व हो चुका है हमारा milk cake तैयार।